Hi guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उससे परेशान हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा ध्यान से समझने के लिए किस तरह से क्या चीज़ बनानी है, कैसे यूज़ करना है। एंड hair fall आपका बहुत हद तक कम हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। पसंद आएगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Let's get start.
So guys, सबसे पहले हमें लेना है एक फ्रेश एलोवेरा की लीफ। एक लीफ मैंने यहाँ पे ली है, उसे बीच से कट कर लिया है एंड इसे अब मैं स्लिट करके इस तरह से इसका जेल निकाल लूँगी। आपको इसका जेल एक्सट्रैक्ट करना है, किसी भी फॉर्म में आप कर सकते हैं। मार्केट वाला एलोवेरा मैं अवॉइड कर रही हूँ क्योंकि जितनी फ्रेश चीज़ें हम लेंगे उतना बढ़िया हमारे बालों पे असर दिखेगा उसका। अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट वाला ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके जेल को एक्सट्रैक्ट करने के बाद एक फोक की हेल्प से इसे अच्छे से आपको विस्क कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि थोड़ा सा ये ब्लेंड हो जाए। आप मिक्सर जार में भी इसको एक बार ग्राइंड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं आपको बताऊंगी कि मैं फोक से क्यों कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा मैं इसको अभी, अम, ग्राइंड नहीं करना चाहती हूँ। तो एलोवेरा के जो चंक्स थे, जो पीसेस थे मैंने कट किए थे, उसे मैंने फोक की हेल्प से इस तरह से स्मूथ पेस्ट के फॉर्म में बना लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड्स एक चम्मच, और एक चम्मच ही हम ऐड करेंगे इसमें फ्लैक्स सीड्स यानी अलसी के बीज। हम सबके घर में ये दोनों चीज़ें अवेलेबल होती ही हैं और ये इसे यूज़ करने का बिल्कुल यूनिक तरीका है, बिल्कुल डिफरेंट तरीका है। पानी में बॉईल करके आपने ज़रूर यूज़ किया होगा, सीरम बना के ज़रूर यूज़ किया होगा, बट इस तरह से यूज़ करेंगे तो आपके बालों पे बहुत बढ़िया रिजल्ट आने वाला है। दोनों ही चीज़ें मैंने एक एक चम्मच ली हैं, साथ में लिया है एक लीफ का एलोवेरा जेल। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे बिल्कुल डिप कर देंगे हम इस एलोवेरा जेल में। कोई पानी का यूज़ आपको नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ एलोवेरा जेल में इसे आप डिप रहने दीजिए रात भर के लिए। ओवरनाइट हम इसे ऐसे ही सोक करके रखेंगे। अब नेक्स्ट मॉर्निंग आप देखेंगे कि दोनों ही चीज़ें अच्छे से फूल गई हैं, स्वोलन अप हो गई हैं इस एलोवेरा जेल में। मेथी दाना भी फूल गया है एंड अलसी भी थोड़ा सा ग्राइंड करने लायक हो गया है। अब हमें क्या करना है, एक ग्राइंडिंग जार लेना है और इस मिक्सचर को उसमें ट्रांसफ़र कर देना है। ये देखिए, आपका ग्राइंडिंग जार अगर बहुत स्मूथ पेस्ट बनाता है तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। मेरा ग्राइंडिंग जार इतना अच्छा काम नहीं कर रहा है आजकल, तो आप जितना हो सके उतना स्मूथ बनाने की कोशिश करिए ताकि इसे लगाने में ईजी हो। अगर आप अच्छे से ग्राइंड कर सकते हैं वेल एंड गुड, उससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता है। मैंने कुछ इस तरह का पेस्ट बनाया है जिस तरह का बन पाया। अब ये पेस्ट अपने आप में ही कारगर है आपके बालों को झड़ने से रोकने के लिए। इसमें कोई ऑयल, कोई सीरम मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है आपको। ये तीन इंग्रेडिएंट्स ही एनफ हैं। बस आप कोशिश करिएगा इसे अच्छे से ग्राइंड कर लें एंड इसे हमें अप्लाई करना है। सबसे पहले अपने बालों को डिटैंगल कर लें, कोई टैंगल्स नहीं होने चाहिए, आपके बाल पूरी तरीके से सुलझे हुए होने चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि शैम्पू करने के बाद ही आपको इसे यूज़ करना है, आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं।
अब इस मास्क को आपको अप्लाई करना है अपने स्कैल्प एरिया में। आप अपने लेंथ में भी अप्लाई कर सकते हैं, बट स्टार्ट करिएगा स्कैल्प से। स्कैल्प से ही ब्लड सर्कुलेशन बढ़ती है, स्कैल्प से ही hair fall की प्रॉब्लम होती है, तो स्कैल्प में अच्छी तरीके से आपको लगा लेना है। थोड़ा सा ये पेस्ट ड्रिप होगा, जैसा मैंने कहा कि अच्छे से अगर आप ग्राइंड करेंगे तो ड्रिपिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह से आपको लगा लेना है। अगर आप, बेहतर होगा अगर आप वॉशरूम वगैरह में यूज़ करते हैं ताकि वो गिरे वगैरह तो भी कोई दिक्कत नहीं हो। इस तरह से स्कैल्प से लेके लेंथ में पूरे अच्छी तरीके से लगा लीजिए। आपकी hair fall की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, आपके बाल सिल्की शाइनी एंड स्मूथ भी हो जाएंगे एंड कोई कंडीशनर की ज़रूरत भी आपको नहीं पड़ने वाली है। मेथी आपको पता ही है कि नेचुरल कंडीशनर का काम करती है।
फ्लैक्स सीड्स हमारे बालों की क्वालिटी को इम्प्रूव करता है, बालों का झड़ना रोकता है और बालों में बालों में ग्रोथ को भी प्रमोट करता है। और ये तीनों चीज़ जब साथ में मिल जाती हैं तो एक बहुत ही पावरफुल सी रेमेडी बनके तैयार हो जाती है। इसके अलावा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। मेरे बालों पर इसने बहुत अच्छा काम किया है एंड मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके बालों पर भी बहुत अच्छा काम करेगी।
इसे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए पूरे बालों में, जितना भी आपके बालों में ये आ पाए, और इसकी अच्छी कोटिंग कर लीजिए। एक बन बना लीजिए और इसे कम से कम एक से दो घंटे अपने स्कैल्प में और बालों में लगे रहने दें। इसके बाद आपको नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है, शैम्पू नहीं करना है, ऑयलिंग नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, ऐसे ही छोड़ दीजिए और नेक्स्ट डे ऑयलिंग करिए और उसके बाद आप शैम्पू कर सकते हैं, बट एक दिन के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए।
सो आई होप गाइज आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पूरा step by step procedure follow करिएगा। वीक में आप एक से दो बार इसे लगा सकते हैं। मैं भी वन मंथ से लगा रही हूँ एंड बहुत हद तक मेरा hair fall क्योर होने लगा है। इस रेमेडी को यूज़ करने के साथ साथ आप एक चीज़ और कर सकते हैं कि अपने बालों को थोड़ा सा ट्रिम करा लें। अगर आपके बहुत लंबे बाल हैं मेरी तरह तो उन्हें थोड़ा सा छोटा करा लें, आपकी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। hair fall तो इससे क्योर होने लगेगा और नीचे जो पतले पतले से बाल हो गए हैं वो भी हट जाएंगे। मैं भी जा रही हूँ हेयर कट के लिए, आपके साथ पिक्चर ज़रूर शेयर करूँगी। आज की वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, इसे ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करिएगा। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.